पूर्वी लद्दाख में चीन के साथ जारी तनातनी के बीच भारत सरकार ने चीन के खिलाफ सख्त कदम उठाना शुरू कर दिया है। उनतीस जून सोमवार को आईटी एवं इलेक्ट्रॉनिक्स मंत्रालय ने शिकंजा कसते हुए भारत में प्रचलित चीन के उनसठ ऐप पर प्रतिबंध लगा दिया है। इनमें TikTok, Helo, WeChat, UC browser जैसे प्रमुख ऐप शामिल हैं। इसके साथ ही चीन से आयात पर लगाम के लिए भी मंथन शुरू हो गया है। औद्योगिक संगठनों से रायशुमारी शुरू हो गई है कि अब और कैसे आयात पर रोक लगाई जा सकती है। चीन के ऐप को लेकर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जासूसी की आशंका जताई जा रही है। उनतीस जून सोमवार को सरकार ने इसी आधार पर फैसला किया कि चीन के उनसठ ऐप भारत की संप्रभुता, अखंडता और सुरक्षा को लेकर पूर्वाग्रह रखते थे। ऐसे में सरकार ने आईटी एक्ट के उनहत्तर ए सेक्शन के तहत इन उनसठ ऐप पर प्रतिबंध लगाने का फैसला किया है। सरकार को इन ऐप के गलत इस्तेमाल को लेकर शिकायतें भी मिल रही थी। यह भी शिकायत मिल रही थी कि ये ऐप एंड्रॉयड एवं आईओएस प्लेटफॉर्म से डाटा चोरी करने में भी सहायक हैं, जिससे देश की सुरक्षा को लेकर सवाल खड़े होने लगे थे। साइबर क्राइम पर नजर रखने वाली सरकारी सेंटर व गृह मंत्रालय की तरफ से भी इन ऐप्स पर प्रतिबंध लगाने की सिफारिश की गई थी। भारत में टिकटॉक के लाखों फॉलोअर्स हैं। सरकार के फैसले से भारत में निर्मित ऐप को आगे आने का मौका मिलेगा, वहीं चीन को बड़ा झटका लगेगा।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।